Hello friends, welcome to our youtube channel UGC Adda 2.0। तो आज हम आप लोगों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किए थे कि हम आपको UGC Adda 2.0 पर हिंदी का लाइव टेस्ट लेकर आ रहे हैं, जो किसी प्रॉब्लम की वजह से लाइव नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग प्रीमियर ही देखें और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम उसका रिप्लाई देंगे। तो चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बालकृष्ण भट्ट के पिता का क्या नाम था? थोड़ा सा मैं पेन को छोटा कर लेता हूँ। बालकृष्ण भट्ट के पिता का क्या नाम था? आप लोग दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर। इसका आपके सामने चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है देनी प्रसाद भट्ट, दूसरा है बेनी प्रसाद भट्ट और तीसरा है टेनी प्रसाद भट्ट और चौथा ऑप्शन है सैनी प्रसाद भट्ट। तो इस ऑप्शन में राइट आंसर हो जाता है हमारा बेनी प्रसाद भट्ट। यानी बालकृष्ण भट्ट के पिता का क्या नाम था? बेनी प्रसाद भट्ट। आप लोग कमेंट कीजिए, इसका हम पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। चौबीस घंटा के अंदर आपको पीडीएफ भी अपलोड हो जाएगा। और फिलहाल आप लोग पीडीएफ पाने के लिए हमारे UGC Adda 2.0 टेलीग्राम को फॉलो कीजिए, वहाँ से आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि दमयंती स्वयंवर किस लेखक की रचना है? ये सारा क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस ईयर्स में और ये पूछने की संभावना है 2021 में, उसी के व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको कराएंगे। तो इसका आंसर बताइए, दमयंती स्वयंवर किस लेखक की रचना है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है इस ऑप्शन में Balkrishna Bhatt. Option number C friends सही हो जाता है कि बालकृष्ण भट्ट। दमयंती स्वयंवर किस लेखक की रचना है? बालकृष्ण भट्ट की। आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन हैं? मोहन राकेश या जयप्रकाश नारायण या नामवर सिंह या बालकृष्ण भट्ट? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Balkrishna Bhatt है। बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? बालकृष्ण भट्ट है। तो आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए फटाफट दोस्तों के पास, और भी लोग इसमें जुड़ जाएं, देखें, उनको भी फायदा हो। और अच्छा मेरा पसंद आए तो अंत में आप जाते वक्त एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। क्वेश्चन है फोर नंबर की बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? तो इस ऑप्शन में इसका राइट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स ललित निबंध। बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? ललित निबंध है। चलिए, हमें उम्मीद है कि आप लोग इसे सही कर रहे होंगे। फाइव नंबर क्वेश्चन है कि बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था? बताइए, तेईस जून अठारह सौ चौरासी को या तेईस जून अठारह सौ चौवालीस को या बीस जुलाई उन्नीस सौ दो को या अठारह सितंबर अठारह सौ चौंतीस को। आप लोग बताइए कौन सा आंसर होगा।
चलिए इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, 23 जून 1844 को। बालकृष्ण भट्ट का जन्म कब हुआ था? 23 जून 1844 को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसी तरह से उसने कहा था कहानी है, उसने कहा था कहानी है, इसका राइट आंसर आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में दें हमें। तो इसका राइट आंसर हो जाता है युद्ध की कहानी भी है और प्रेम पर बलिदान होने की कहानी है और द्रव्य प्रेम की कहानी, यानी राइट आंसर इनमें सभी हो जाता है। उसने कहा था कहानी है, इसमें तीनों ऑप्शन मेरा करेक्ट हो जाता है, अतः right answer option number D हो जाएगा इनमें सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, उसने कहा था किस वर्ष की रचना है? 1915, 1920 या 1922 या 1925। तो इसका राइट आंसर हो जाता है फ्रेंड्स मेरा 1915। उसने कहा था किस वर्ष की रचना है? तो 1915 ईस्वी की रचना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहें। हमारे आंसर बताने से पहले आप लोग कमेंट कर दें ताकि कितना आप लोग सही कर पाते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ है कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? धर्म प्रधान या चरित्र प्रधान या भाव प्रधान या कर्म प्रधान। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, कर्म प्रधान। उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? तो कर्म प्रधान है। ऑप्शन नंबर मेरा डी सही हो जाता है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण के बचपन का क्या नाम था? बताइए, बहुत ही इजी क्वेश्चन आपके सामने है। जयप्रकाश नारायण के बचपन का क्या नाम था? आप लोग आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर होता है डी, बाबुल। जयप्रकाश नारायण के बचपन का क्या नाम था फ्रेंड्स? तो बाबुल था। चलिए इसका आंसर आप लोग दीजिए। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? दिनकर, जयप्रकाश नारायण या मोरारजी देसाई या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर हो जाता है Jayaprakash Narayan. Option number B सही हो जाता है कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ने दिए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स मेरा यहाँ पर, जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया है? ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा गया है एग्जाम में। अमेरिका का या ब्रिटेन या रूस या जापान का कहा गया है। तो बताइए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा इस ऑप्शन में? तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा कि जयप्रकाश नारायण को किसका दलाल कहा गया है? तो रूस को कहा गया है। और हाँ, मेरे चैनल पर कंप्लीट रूप से हिंदी का क्लास करने के लिए आप लोग Srijan classes by Sonu sir को सब्सक्राइब करें। देखिए यहाँ पर लिख देते हैं सृजन क्लासेज बाय Sonu sir. हालांकि इसका डिस्क्रिप्शन में हम भी लिंक दे देंगे, आप लोग वहां से देख सकते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ, तो इसका सटीक से आंसर दीजिए। छात्र आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो इस ऑप्शन का राइट आंसर आप लोग बताइए कौन सा हो जाएगा। तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। अभी भी आप लोग हमारे वीडियो को शेयर नहीं किए तो शेयर कीजिए, और आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस तरह के वीडियो पाने के लिए नोटिफिकेशन को ऑल बटन को दबा लीजिए। हाँ, तो इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं। दिनकर को कौन राष्ट्रीय सम्मान मिला था? पद्मश्री, भारत रत्न, पद्म भूषण या पद्म विभूषण। यहाँ पर थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई है पद में, खैर कोई बात नहीं, आप लोग आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर हो जाता है पद्म भूषण, ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाता है फ्रेंड्स। दिनकर को कौन राष्ट्रीय सम्मान मिला था? तो पद्म भूषण मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ तक आप इसको समझ में आ रहा है। चलिए चौदह नंबर का आप लोग आंसर दीजिए। रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, यानी रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, यानी इस ऑप्शन में कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर की रचना है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पंद्रह आपके सामने उपलब्ध है। अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के निबंधकार या लेखक कौन है? ऑप्शन है रामधारी सिंह दिनकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी या रामचंद्र शुक्ल या जगदीश चंद्र माथुर। तो इसका राइट आंसर आप लोग बताइए कौन सा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर। अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के निबंधकार लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर है। आप लोग भागिएगा नहीं, शुरू से अंत तक जरूर देखिए, आपको याद होगा। ये और में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन आपको पूरा करने के बाद आपको एग्जाम में फिक्स से ट्वेंटी यानी बीस मार्क्स आपको क्लियर हो जाएगा। अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? निबंध से, कहानी से या एकांकी से या व्यंग्य से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, बताइए। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, निबंध से। अर्धनारीश्वर का किस विद्या से संबंध है? तो निबंध से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, अज्ञेय का पिता का नाम क्या था? ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा है, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप लोग भी भी आई ही समझिए, स्टार लगा लीजिए। चलिए तो इसका राइट आंसर बताइए कौन सा हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, doctor Hiranand Shastri. Agyeya का पिता का नाम क्या था? डॉक्टर हीरानंद शास्त्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन है कि रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन हैं? रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन हैं? अज्ञेय हैं या रामधारी सिंह दिनकर है या मोहन राकेश है या उदय प्रकाश हैं? चलिए आप लोग पढ़े हैं तो आंसर दीजिए, और नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं, आज याद कर लीजिए। तो अठारह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अज्ञेय।
रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन है? तो अज्ञेय हैं। चलिए उन्नीस नंबर का आंसर दीजिए आप लोग। एक लेख और एक पत्र के लेखक हैं। एक लेख और एक पत्र के लेखक हैं। ऑप्शन है सुखदेव, बी है भारतेंदु हरिश्चंद्र, सी है भगत सिंह और डी है बालकृष्ण भट्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाता है friends Bhagat Singh. Option number C सही हो जाएगा कि एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन है? तो भगत सिंह है। चलिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। हम लोग का हंड्रेड क्वेश्चन करना है तो इसलिए हम लोग फटाफट करें। चौरी चौरा कांड कब हुआ था बताइए। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बाईस में हुआ था चौरी चौरा कांड। चलिए भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी, यानी कितना ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर बताइए कौन सा हो जाएगा इस ऑप्शन में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा फ्रेंड्स, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह की फांसी दी गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है। भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई थी? तो भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई थी बताइए। इसका राइट आंसर था उन्नीस सौ छब्बीस में, अक्टूबर उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ था उनको गिरफ्तारी और उनकी फांसी दी गई थी तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुजन संप्रेषण के माध्यम पुस्तक किसने लिखी है? जयप्रकाश नारायण या जगदीश चंद्र माथुर या मलयज या मोहन राकेश? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जगदीश चंद्र माथुर। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आप लोग सही कर पा रहे हैं, बहुत अच्छा। ओ सदा निरा शीर्षक पाठ के लेखक कौन हैं? मोहन राकेश या जगदीश चंद्र माथुर या उदय प्रकाश या नामवर सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends Jagdish Chandra Mathur. Option number इसका बी सही हो जाएगा। चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, फांसी वहाँ लड़ने के लिए है, वे भाग नहीं सकते, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है। यानी ये किसने कहा, यानी कौन सी कहानी में यह है? प्रगति और समाज या हंसते हुए मेरा अकेलापन या सिपाही की माँ या वो सदा नीरा? तो इसका राइट आंसर हो जाता है सिपाही की माँ ने बोला। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर इसका सी याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है दो हज़ार इक्कीस में। चलिए छब्बीस नंबर है कि मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था? मदन मोहन गुगलानी या कृष्ण मोहन गुगलानी या राधा कृष्ण गुगलानी या रामकृष्ण गुगलानी? तो इसका आंसर दीजिए आप लोग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए Madan Mohan Guglani. Option number A इसका सही हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है?
आलोचना, निबंध, एकांकी या आत्मकथा है। तो क्या है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर आप लोग दीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निबंध। नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? तो निबंध है। ऑप्शन नंबर उसका बी राइट हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हम लोग कर लें। जूठन क्या है? जूठन क्या है? जूठा है या कहानी है या शब्द चित्र है या आत्मकथा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स जूठन क्या है? यह एक आत्मकथा है। ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा, यह एक आत्मकथा है। और आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। और कंप्लीट रूप से तैयारी करने के लिए 12th Bihar board hindi का सृजन क्लासेस बाय Sonu sir को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ भी हिंदी और फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव डाला हुआ है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि किसकी रचना है? रोज, तिरछी, जूठन या उसने कहा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जूठन का। ओम प्रकाश वाल्मीकि किसकी रचना है? जूठन का। हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विद्या की रचना है? निबंध, डायरी, लघु कथा या नाटक? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा डायरी। हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विद्या की रचना है? डायरी की रचना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर, पृथ्वी शीर्षक के रचयिता हैं कौन? ज्ञानेंद्रपति, त्रिलोचन या मलयज या नरेश सक्सेना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मलयज। पृथ्वी शीर्षक के रचयिता कौन है? तो मलयज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ है कि तिरछ तिरिछ कहानी के कहानीकार कौन है? उदय प्रकाश या सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन या बालकृष्ण या चंद्रधर शर्मा गुलेरी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Uday Prakash. तिरछ कहानी के कहानीकार कौन है? तो उदय प्रकाश है फ्रेंड्स। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग आ गए हैं। चलिए हमें उम्मीद है कि आप लोग आंसर इसका सही दे रहे होंगे। अरेबा परेबा उदय प्रकाश की कैसी कृति है? बताइए। आपके सामने चार ऑप्शन एग्जाम में दिया हुआ रहेगा, कहानी संग्रह, उपन्यास, कविता संग्रह या निबंध संग्रह। तो इसका राइट आंसर बताइए कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स। तैंतीस नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक कहानी संग्रह। अरेबा परेबा उदय प्रकाश की कैसी कृति है? तो कहानी संग्रह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, और यहाँ पर मैं थोड़ा सा अपने इंक को चेंज कर लेता हूँ, हमें भी मज़ा नहीं आ रहा है इस इंक से। चलिए, शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? ऑप्शन है मलयज, मोहन राकेश, उदय प्रकाश, जय कृष्णमूर्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड चौंतीस नंबर का option number D Jai Krishnamurti हैं। शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो जय कृष्णमूर्ति हैं। चलिए आप लोग फटाफट आंसर करते जाइए। क्वेश्चन है कि जय कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? ऑप्शन है रोज, संपूर्ण क्रांति, बातचीत, शिक्षा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स पैंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा शिक्षा। जय कृष्णमूर्ति इनमें से कौन सी रचना है? तो शिक्षा की रचना है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर क्वेश्चन आपको है कि करबक के रचयिता कौन है? सूरदास, कबीरदास, जायसी या तुलसीदास? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स जायसी। ऑप्शन नंबर इसका सही सही हो जाएगा कि करबक के रचयिता कौन है? जायसी। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देना नहीं भूले, आप लोग जरूर आंसर करें। न भी याद है फिर भी हमारे साथ एक बार ध्यान दें, आपको याद हो जाएगा। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर हम आए हैं। सैंतीस नंबर है कि इनमें से प्रेम की पीर कि किसके कवि हैं? प्रेम के पीर किसके कवि हैं? जायसिंह या नाभादास या सूरदास या कबीरदास? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number A Jaisingh. इनमें से प्रेम के पीर जायसिंह के कवि हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं इसी तरह से। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि मलिक मोहम्मद जायसी किस परंपरा के कवि हैं? वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा फ्रेंड्स, तो आप लोग भागिएगा नहीं, जरूर देखिएगा अंत तक, आपको फायदा ही होने वाला है। ये सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के विद्यार्थियों के लिए है। मलिक मोहम्मद जायसी किस परंपरा के कवि हैं? तो अड़तीस नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रेम ख्यानक काव्य। प्रेम ख्यानक काव्य हैं। चलिए, सूरसागर किस भाषा के कवि हैं? सूरसागर किस भाषा के कवि हैं फ्रेंड्स बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन में वज्र भाषा। सूरसागर किस भाषा के कवि हैं? तो वज्र भाषा के कवि हैं। चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तुलसीदास की पत्नी का क्या नाम था? तुलसीदास के पत्नी का क्या नाम था फ्रेंड्स? तो रत्नावली। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे स्टार लगा लीजिए आप लोग। तुलसीदास की पत्नी का क्या नाम था? तो रत्नावली। चलिए नेक्स्ट नंबर हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं इसी तरह से। अब आपको पीडीएफ हम प्रोवाइड जरूर करेंगे। क्लास खत्म होने के बाद यानी चौबीस घंटा के बाद आपको पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहां से इसे पढ़ सकते हैं। इकतालीस नंबर है कि तुलसीदास का बचपन का क्या नाम था? तुलसीदास का बचपन का क्या नाम था? राम बेला, श्याम बोला, हरि बोला या शिव बोला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राम बेला। तुलसीदास का बचपन का क्या नाम था? राम बेला। चलिए तुलसीदास की माता का क्या नाम था बताइए उसी तरह से। तुलसीदास की माता का नाम था friends Hulsi. Option number C इसका सही हो जाएगा हुलसी। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में इसी तरह से आंसर देते रहिए। तैंतालीस यहाँ है कि तुलसीदास का जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में या पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी या पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी या पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी? तो तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में। तुलसीदास का जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि नाभादास के दीक्षा गुरु कौन था? सॉरी, नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, बताइए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, स्वामी अग्रदास थे। नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे फ्रेंड? तो स्वामी अग्रदास थे। चलिए, छपै शीर्षक के रचयिता कौन है? ऑप्शन है शमशेर बहादुर सिंह, विनोद कुमार शुक्ल, अशोक वाजपेयी या नाभादास। तो इस ऑप्शन में राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा, अशोक वाजपेयी। छप्पय शीर्षक के रचयिता कौन है? अशोक वाजपेयी है। चलिए बच्चा पार्टी, आप लोग आंसर फटाफट करते रहिए। शिवाजी के पुत्र का क्या नाम था? आप लोग आंसर दीजिए जल्दी से इसका कमेंट बॉक्स में। आपके लिए पाँच सेकंड का टाइम हम दे देते हैं। तो छियालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Sahu ji. Shivaji के पुत्र का क्या नाम था? तो साहू जी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है फ्रेंड्स, भूषण किस काल के कवि हैं? भूषण किस काल के कवि हैं? इसका right answer option number B हो जाएगा भक्ति काल। भूषण किस काल के कवि हैं? तो भक्ति काल के हैं। चलिए अड़तालीस नंबर का आंसर आप लोग दीजिए, छत्रसाल दशक के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भूषण। छत्रसाल दशक के रचनाकार कौन है फ्रेंड्स? तो भूषण है। चलिए यहाँ पर आइए, राइट आंसर हो जाएगा तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के कवि कौन है? तुमुल कोलाहल कलह में शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो उनचास का राइट आंसर हो जाएगा option number D, Jaishankar Prasad हैं। जयशंकर प्रसाद हैं। पचास है, जयशंकर प्रसाद किस बात से संबंधित रचनाकार हैं? जयशंकर प्रसाद किस बात से संबंधित रचनाकार हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छायावाद। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छायावाद। पुत्र वियोग किसकी रचना है? इक्यावन का आप लोग राइट आंसर दीजिए। पुत्र वियोग किसकी रचना है? Subhadra Kumari Chauhan. Option number A, Subhadra Kumari Chauhan. पुत्र वियोग किसकी रचना है? सुभद्रा कुमारी चौहान के। चलिए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा फ्रेंड, सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है? बावन का right answer option number B हो जाएगा पुत्र वियोग। सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता इनमें से कौन है? तो पुत्र वियोग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेंड्स, सुकून को तलाश, सुकून को तलाश किसकी रचना है? बताइए आप लोग इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा इस ऑप्शन में friends option number B, Shamsher Bahadur Singh की। सुकून की तलाश शमशेर बहादुर सिंह की रचना है। चौवन नंबर, उषा शीर्षक कविता किसके कवि है? यानी इस ऑप्शन में बताइए किसका कवि है। ऑप्शन है आगे मुक्तिबोध या शमशेर बहादुर सिंह या धर्मवीर भारती। तो इसका राइट आंसर हो जाता है option number C, Shamsher Bahadur Singh. Usha शीर्षक कविता किसके कवि है? तो शमशेर बहादुर सिंह के कवि हैं। चलिए पचपन नंबर है, जन जन का चेहरा एक के रचनाकार हैं। जन जन का चेहरा, पचपन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गजानन माधव मुक्तिबोध। उसी तरह से मेरा छप्पन नंबर है फ्रेंड्स, मुक्तिबोध का जन्म स्थल है। यहाँ पर थोड़ी सी मिस प्रिंट हो जाती है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मुक्तिबोध का जन्म स्थल है, बताइए इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friend Chhattisgarh, option number C. Muktibodh का जन्म स्थल कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में। और 57 का आप लोग आंसर करें, अधिनायक शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है? अधिनायक शीर्षक कविता किस पुस्तक से ली गई है? तो 57 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आत्महत्या के विरुद्ध। चलिए इसका आंसर दीजिए, अधिनायक किस कवि की रचना है? अधिनायक किस कवि की रचना है? इस ऑप्शन में राइट आंसर बताइए कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, रघुवीर सहाय। चलिए उनसठ नंबर का आंसर आप लोग दीजिए, रघुवीर सहाय का जन्म स्थान कौन सा है? काशी, लखनऊ, मेरठ, आगरा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उनसठ नंबर का भी लखनऊ। लखनऊ आप लोग नहीं पढ़िएगा, इसे लखनऊ ही पढ़िएगा। साठ नंबर का आंसर आप लोग बताइए, विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ है? उत्तर प्रदेश, रायपुर या छत्तीसगढ़ या बिहार या पंजाब। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साठ नंबर का बी, रायपुर छत्तीसगढ़। विनोद कुमार शुक्ल का निवास स्थान कहाँ है? और रायपुर छत्तीसगढ़ है। यहाँ पर देखिए आपके सामने क्वेश्चन उपलब्ध है, प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? धर्म का, कर्म का या मिशन का या युद्ध का? तो इकसठ नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, कर्म का। प्यारे नन्हे बेटे को कविता में लोहा किसका प्रतीक है? कर्म का। चलिए इसका आंसर आप लोग दीजिए, प्यारे नन्हे बेटे को किसकी रचना है? तो इस ऑप्शन में राइट आंसर हो जाता है बासठ नंबर का ऑप्शन नंबर है विनोद कुमार शुक्ल। प्यारे नन्हे बेटे को किसकी रचना है? विनोद कुमार शुक्ल। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा भी तो आंसर सही आएगा, इसमें कोई भी आंसर नहीं चेंज होगा फ्रेंड्स। तिरसठ नंबर का है कि हार जीत किस प्रकार की रचना है? आपको एकदम ऑप्शन सही रहेगा, जैसे option A, option B, option C, option D, तो आप लोग याद कर लीजिए। हार जीत किस प्रकार की रचना है? तो तिरसठ नंबर का ऑप्शन बी हो जाएगा गद गद्य गीत की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि अशोक वाजपेयी का जन्म कब हुआ था? अशोक वाजपेयी का जन्म कब हुआ था? तो चौंसठ नंबर का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, सोलह जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को। यहाँ पर देखिए हार जीत के रचनाकार कौन है? हार जीत के रचनाकार कौन है? तो पैंसठ नंबर का ऑप्शन हो जाता है अशोक वाजपेयी। हार जीत के रचनाकार कौन है? अशोक वाजपेयी जी हैं। गांव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह की है?
तो छियासठ नंबर का ऑप्शन सी हो जाएगा संया संयात्मा संयात्मा। चलिए, गांव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह की है? तो सह संयात्मा, ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाता है। चलिए सड़सठ नंबर पर हम लोग देख लें कि गांव का घर शीर्षक कविता किसको रचना है, यानी किसकी रचना है। यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है। तो गांव का घर शीर्षक कविता किसकी रचना है? तो सड़सठ नंबर का राइट आंसर आप लोग दीजिए, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा सही, ज्ञानेंद्र पति। गांव का घर किसकी रचना है? तो ज्ञानेंद्र पति का। चलिए अड़सठ नंबर का आप लोग आंसर कीजिए, पहला सम्मान ज्ञानेंद्र पति को कब दिया गया था? पहला सम्मान ज्ञानेंद्र पति को कब दिया गया था? तो अड़सठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2006 में। चलिए उनहत्तर नंबर, दक्षिण शब्द कौन सी संज्ञा है? दक्षिण शब्द कौन सी संज्ञा है? ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, व्यक्तिवाचक। थोड़ा सा हम व्याकरण से क्वेश्चन ले लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे बनाए। पुस्तक शब्द कौन सी संज्ञा है बताइए? पुस्तक शब्द कौन सी संज्ञा है? इस ऑप्शन में आपके सामने आंसर दिया हुआ है, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक। तो इसका राइट आंसर हो जाता है जातिवाचक, ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कौन आता है, कौन सा सर्वनाम है? कौन आता है, कौन सा सर्वनाम है? तो इकहत्तर नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रश्नवाचक। कौन आता है, कौन सा सर्वनाम है? तो प्रश्नवाचक है, ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए, तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें क्या चाहिए कौन सा सर्वनाम है? निजवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक, निश्चयवाचक। तो आप लोग इसे याद करके जाइएगा, इससे आपको दो नंबर या तीन नंबर जरूर ही क्वेश्चन पूछेगा। तो बहत्तर नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रश्नवाचक है। तुम्हें क्या चाहिए कौन सी सर्वनाम है? तो प्रश्नवाचक। तो फ्रेंड्स आज का क्लास इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और काफ़ी ज़्यादा समय हो गया है, तो सौ क्वेश्चन के लिए टारगेट था, तो हम पिछले क्लास में, नेक्स्ट क्लास में हम आएंगे तो लेकर आएंगे, आप लोग उसको देखिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन बटन को दबा लीजिए। इससे होगा क्या कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलते चलते एक लाइक करते जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck friends.